The Snake and the Mirror. Has a snake ever coiled itself round any part of your body, a full blooded cobra? All of us fell silent. The question came from the homeopath. Homeopathic medicine तो हम लोगों को पता है। तो एक होम्योपैथिक डॉक्टर था, वो एक रूम में पूछ रहा था सबसे कि क्या कभी एक कोबरा तुम लोगों के अराउंड या तुम लोगों के बॉडी के आर पार कभी अपने आप को कॉइल किया है? The topic came up when we were discussing snakes. We listened attentively as the doctor continued with his tale. अब वो डॉक्टर अपना किस्सा सुना रहा है कि किस तरह से एक स्नेक मेरे ऊपर पूरा आ गया था। तो वो बोल रहा है समर नाइट था, दस बज रहा था रात का। हम रेस्टोरेंट में खाना खा के अपने रूम में आए थे बस, और हमको अचानक से एक आवाज सा आया। I heard a noise from above as I open the door. ऊपर से आवाज आ रहा था जैसे ही हम अपने रूम का दरवाजा खोले। साउंड थोड़ा सा फेमिलियर लग रहा था, जाना पहचाना सा लग रहा था। ऐसा लग रहा था कि चूहा वगैरह है रूम में। तो वो एक माचिस निकाला और केरोसिन लैंप टेबल पे पड़ा था, उसको लाइट किया। क्योंकि हाउस में इलेक्ट्रिसिटी नहीं था, the house was not electrified. वो एक छोटा सा रेंटेड रूम था। तो इससे समझ में आ रहा है कि जो डॉक्टर है वो ज़्यादा रिच नहीं है, जो डॉक्टर था सॉरी, क्योंकि वो अपना मेडिकल प्रैक्टिस जस्ट स्टार्ट ही किया था और उसका अर्निंग्स बहुत मीगियर था, मतलब बहुत कम था। सिक्सटी रुपीज था उसके पास उसके सूटकेस में, कुछ शर्ट्स था और धोती था और एक बस एक ब्लैक कोट था जो वो पहन रहा था। वो अपना ब्लैक कोट उतारा, वाइट शर्ट रखा, जो कि उतना कुछ खास वाइट था नहीं अब, कि गंदा हो गया था, इससे ये समझ में आ रहा है। धुल धुल के वाइट कपड़ा होता है ना, येलोइश के शेड में आ जाता है, वो उस तरह का हो गया। I opened the two windows in the room. It was an outer room with one wall facing the open yard. एक थोड़ा आँगन टाइप का फेस करते हुए बाहर यार्ड जैसा था, उसको फेस करते हुए एक दीवार था। टाइल्ड रूफ था, छत में टाइल्स वगैरह लगा हुआ था और इस तरह से इसको गैबल बोलते हैं। तो रूफ को सपोर्ट करने के लिए गैबल था, मतलब रूम में कोई सीलिंग नहीं था, टाइल्स वगैरह छत पे लगा हुआ था। तो समझ ही आ रहा है कि रूम इसका मतलब बहुत अच्छा नहीं था, बहुत ही पुअर कंडीशन का रूम था। There was a regular traffic of rats to and from the beam. जैसे गैरेज वगैरह में होता है ना, छत बस टिन के शेड वगैरह से ढका हुआ होता है, गोडाउन्स में होता है, तो इसी तरह से उसका रूम था। और उसमें जो रॉड वगैरह था उसमें चूहा वगैरह आना जाना करते रहते थे। ये अपना बेड बनाया और दीवार तक ले गया। I lay down but I could not sleep, सो नहीं पा रहा था वो। तो उठा और वरांडा में गया कि थोड़ा हवा मिलेगा। But the wind god seemed to have taken time off. ऐसा लग रहा था कि अब भगवान भी चले गए, विंड गॉड मतलब हवा रुक चुका था। फिर वो अपने रूम में गया और एक चेयर पे बैठा। I open the box beneath the table and took out a book, the Materia Medica. वो ये बुक निकाला पढ़ने के लिए।
I opened it at the table on which stood the lamp और एक लार्ज मिरर था और एक मिरर के सामने एक कोम था। जैसे कोई मिरर के सामने आता है तो सबको लगता है कि एक बार देखे तो सही कैसे लग रहे हैं। ये सबका ही फीलिंग होता है। तो ये भी देखा मिरर है, चलो देखते कैसे लग रहे हैं। उस टाइम पे ये ब्यूटी वगैरह पे बहुत ध्यान देता था। तो ये सोचा कि हम तो एक डॉक्टर हैं, बैचलर हैं, तो हमको तो बल्कि अच्छे से रहना चाहिए ताकि लोग हमको नोटिस करें। तो ये अपना बाल कोम कर रहा है और मतलब अच्छे से पूरा अपना बाल वाल सेट कर रहा है। फिर से उसको आवाज़ सुनाई दिया, फिर से वो मिरर में देखा और एक इंपॉर्टेंट डिसीजन लिया कि अब से हम डेली शेव करेंगे और एक मस्टैच भी ग्रो करेंगे ताकि ज़्यादा हैंडसम लगे, क्योंकि वो सोच रहा है कि आफ्टर ऑल हम एक बैचलर है और वो भी एक डॉक्टर है, तो मेरे पास तो कितनी लड़कियां आएगी शादी का ऑफर लेकर। फिर I looked into the mirror and smiled. It was an attractive smile. I made another earth shaking decision. वो बोला कि हम हमेशा अपना स्माइल करते रहेंगे, स्माइल अपने फेस पे हमेशा रखेंगे ताकि और हैंडसम दिखे। क्यों? क्योंकि आफ्टर ऑल हम एक बैचलर हैं और डॉक्टर भी हैं। Again came that noise from the top. वो उठा, एक बीड़ी जलाया, बीड़ी मतलब एक सिगरेट होता है एक टाइप का। Paced up and down the room, room में चल रहा था। Then another lovely thought struck me. अब उसको अचानक से आइडिया आया कि हम शादी करेंगे। किससे करेंगे? एक विमेन डॉक्टर से करेंगे जिसके पास बहुत रुपया हो, एक अच्छा मेडिकल प्रैक्टिस हो, और कंडीशन ये है कि वो फैट होनी चाहिए, मोटी होनी चाहिए। क्या लॉजिक था उसका इसके पीछे? कि अगर हम कोई सिली सा मिस्टेक करेंगे और भागेंगे तो वो मेरे पीछे दौड़ नहीं पाएगी क्योंकि वो मोटी होगी। With such thoughts in my mind, I resumed my seat in the chair in front of the table. कुछ आवाज नहीं आया, लेकिन अचानक से धड़ से कुछ जमीन जमीन में गिरा। ऐसा लग रहा था कि कोई भारी रबर का ट्यूब सा ऊपर से गिर गया। उसको लगा कि डरने का कोई बात नहीं होगा, ऐसी सामान गिरते रहता है। फिर भी वो जैसे ही पीछे टर्न लिया, दिखा उसको, मतलब उसके कंधा पे Snake आके गिरा। The snake's landing on me and my turning were simultaneous. जैसे ही वो पीछे घूमा वैसे ही उसके ऊपर Snake गिरा। I didn't jump, I didn't tremble, I didn't cry out. वो कोई रिएक्शन दे ही नहीं सकता था। क्यों? क्योंकि जितने देर में वो कुछ भी रिएक्ट करता, Snake अपना मूवमेंट शुरू कर दिया था। वो उसके शोल्डर से उसके हाथ पे आ चुका था, लेफ्ट आर्म पे, और पूरा कॉइल हो चुका था इस तरह से। तो एक Snake जब किसी चीज के आर पार इस तरह से घूम जाता है, वो बहुत टाइटली पकड़ लेता है। तो इसके वजह से क्या हुआ कि उसका आर्म में ब्लड सर्कुलेशन रुक गया। The hood was spread out. Snake इस तरह से पूरा टर्न ले चुका था और इस पोर्शन को, हेड को, ये जो होता है इसको हुड बोलते हैं। तो सपोज यहां पर डॉक्टर का फेस था तो इतना सा दूर में, मतलब बहुत ज्यादा दूरी नहीं था, वो Snake का हुड था।
Hardly three to four inches away from my face. It would not be correct to say merely that I sat there holding my breath. वो एकदम पत्थर के जैसे खड़ा हो गया, सांस वास भी नहीं ले रहा। The door opened into darkness. Room में हर तरफ अंधेरा वगैरह था। लाइट का, लैंप का लाइट में इस वो लग रहा था कि एक पत्थर जैसा बस कुछ सामने रखा है, क्योंकि कोई मूवमेंट नहीं हो रहा था। फिर उसको ऐसा लग रहा था कि हाँ, इसका मतलब जरूर उसको ऐसा अचानक से भगवान का प्रेजेंस टाइप का फील होने लगा था। गॉड वॉज there. उसको लग रहा था कि सपोज हम कुछ ऐसा बोलेंगे जो भगवान को पसंद नहीं आए तो ये सांप हमको डस लेगा। I tried in my imagination to write in bright letters outside my little heart the words O God. उसको लग रहा था कि अब हम भगवान से प्रार्थना करें, लेकिन उसका लेफ्ट हैंड में सेंसेशन खत्म होते जा रहा था। ऐसा लग रहा था कि एक वो रॉड है और एक लेड का रॉड है। फिर वो बोला नहीं, लेड का रॉड नहीं, एक मोल्टन फायर का रॉड है। इस तरह से वो एकदम, अ, जलने जा रहा था और पूरा ब्लड सर्कुलेशन रुक चुका था, क्रश हो रहा था उसका आर्म, क्योंकि Snake जब कॉइल करता है तो वो बहुत फोर्स लगाता है। The arm was beginning to be drained of all strength. What could I do? ये कर भी क्या सकता था, क्योंकि अगर थोड़ा सा भी हिलेगा तो सांप डस लेगा। Death lurked four inches away. Death उससे बस चार इंची दूर था। और अगर डस भी लिया तो क्या मेडिसिन ये लेगा, क्योंकि रूम में तो कोई मेडिसिन है नहीं। I was but a poor foolish and stupid doctor. वो सोच रहा मेरा खुद का भी कोई इतना अच्छा डिग्री तो है नहीं, तो ये अपना डेंजर भूल गया और खुद पे ही उसको कंडीशन पे अपने हँसी आने लग गया। ऐसा लग रहा था कि गॉड मतलब भगवान भी मजाक उड़ा रहा है, लेकिन बाद में उसको लगा कि नहीं, भगवान मेरा साथ दे रहा है। क्यों? क्योंकि Snake घूमा और एक मिरर देखा, मिरर में Snake अपने आप को देखा। I do not claim that it was the first snake that had ever looked into a mirror, but it was certain that the snake was looking into the mirror. Was it admiring its own beauty? Was it trying to make an important decision about growing a mustache or using an eyeshadow and mascara or wearing a vermilion spot on its forehead? Vermilion मतलब सिंदूर। तो Snake इस तरह से मिरर में देख रहा था, मिरर में तो डॉक्टर बोल रहा है कि ऐसा लग रहा था Snake सोच रहा है कि लाइनर लगाएँ, काजल लगाएँ या सिंदूर लगाएँ, क्या करें और सुंदर दिखने के लिए। I did not know anything for certain कि वो Snake मेल है या फीमेल, और हमको पता भी नहीं कि वो किस तरह से अचानक से मेरे आर्म को अनफोल्ड किया, मेरा आर्म से निकल के मेरे गोदी में आया और वहाँ से वो टेबल के थ्रू इस तरह से मिरर के सामने देख रहा था, टेबल पे बैठ के। परहैप्स उसको खुद अपना रिफ्लेक्शन देखने में मजा आ रहा था। I was no I was no mere image cut in granite. I was suddenly a man of flesh and blood. जैसे ही Snake उससे हटा, उसको ऐसा लग रहा था कि हम पत्थर से वापस इंसान बन गए।
वो अपना सांस पे कंट्रोल किया, वापस सांस लेने लग गया और तुरंत भाग के रूम से बाहर निकल गया। फिर दौड़ते दौड़ते वो बाहर यार्ड में आया और भागते ही रहा। ये स्टोरी सुनते सुने जब सब सुन चुका कि वो बच गया, तब जाकर सब phew each of us heaved a sigh of relief मतलब सबको शांति मिला। सब अपना बीड़ी सिगरेट वगैरह जलाया। Somebody asked doctor is your wife very fat तो डॉक्टर बोल रहा है नो भगवान को कुछ दूसरा ही मंजूर था। मेरी life companion is a thin reedy person with the gift of a sprinter मतलब वो बहुत तेज दौड़ती है और रीडी पर्सन मतलब उसका आवाज बहुत श्रिल है और वो बहुत पतली है। फिर कोई और पूछा doctor when you ran did the snake follow you तो डॉक्टर हंस रहा है, बोला कि नहीं, हम तो तब तक दौड़ते गए जब तक अपने फ्रेंड के घर नहीं पहुंचे। तुरंत हम ऑयल वगैरह लगाकर पूरा एक बाथ लिए और फ्रेश कपड़ा पहने। नेक्स्ट डे एट थर्टी के आसपास हम अपने फ्रेंड्स को लेकर गए रूम में तो देखे कि वहां पर कोई सामान ही नहीं पड़ा है मेरा। सारा कोई चोर आकर मेरा सारा सामान ले गया है। The room had been cleaned out लेकिन चोर एक चीज इंसल्ट के तौर पे छोड़ गया। तो आई नैरेटर पूछा क्या? तो डॉक्टर बोल रहा है कि जो मेरा वेस्ट था, जो डर्टी कपड़ा था मेरा वाइट वाला, उसको छोड़ गया। ऐसा लग रहा था कि चोर का भी क्लीनलीनेस बोलकर कुछ है कि चोर भी साफ सफाई को ज्यादा ही पसंद करता है, जो गंदा चीज छोड़ गया। The rascal could have taken it and washed used it after washing it with soap and water. वो धोकर तो यूज कर ही सकता था, लेकर क्यों नहीं गया? डॉक्टर को ये इंसल्ट लग रहा था। फिर कोई पूछा did you see the snake next day doctor हंसकर बोला कि नहीं, ऐसा लग रहा है कि snake the it was a snake which was taken with its own beauty वो अपने ब्यूटी में ही इतना खो गया कि वो भूल गया कि एक रूम में इंसान भी था। So this is about the chapter The Snake and the Mirror.